आज हम किसी शो के बारे में नहीं, एक सॉन्ग के बारे में बात करने जा रहे हैं। उस सॉन्ग ने अभी अभी ऑस्कर जीता है। हाँ जी, आपने सही गेस किया, वो सॉन्ग है नाटू नाटू। और ये अवार्ड मिला है इसके music director M M kirani को। लेकिन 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 आपको मैं बस इतना ही बताने नहीं आया था, क्योंकि इतना तो आपने कहीं ना कहीं ज़रूर ही देख लिया होगा। लेकिन हम इससे ज़्यादा जानने वाले हैं। आज हम कंपैरिजन करने वाले हैं नाचो नाचो और नाटू नाटू दोनों के बीच में। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो बने रहिएगा। सबसे पहले बात करते हैं हम नाटू नाटू के बारे में। नाटू नाटू जो है वो तेलुगु सॉन्ग है और इसका म्यूज़िक डायरेक्शन वो एम एम किरानी ने किया है। और अब हम बात करते हैं नाचो नाचो के बारे में। नाचो नाचो एक बॉलीवुड डबिंग सॉन्ग है जिसका music director भी एम एम किरानी ही है। अब हम इस गाने के सिंगर्स के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम rahul सिप्लिगंज के बारे में। ये एक इंडिपेंडेंट singer हैं और अभिनेता भी हैं। इन्होंने अपने करियर की शुरुआत यूट्यूब से की थी। ये तेलंगाना तेलुगु और हैदराबादी तेलुगु सॉन्ग के लिए जाने जाते हैं। इन्होंने अभी तक बहुत ढेर सारे गाने लिखे हैं और गाए हैं, जैसे मगजाती, एम मयालू, मगम्मा, गली का गणेश, डोर में, दावत, गरीब लड़का, मिकी किरिका, जिसमें से इनका मिकी किरिका और गली का गणेश ये दोनों गाने बहुत ही हिट गए थे। और ख़ास बात तो ये है कि ये बिग बॉस थ्री के विनर भी रह चुके हैं। अब हम काल भैरव के बारे में बात कर लेते हैं। काल भैरव तेलुगु सॉन्ग्स के जाने माने singer हैं। इन्होंने बहुत ढेर सारे गाने तमिल लैंग्वेज में गाए हैं। हम इनके कुछ गानों के बारे में जानते हैं। इन्होंने बाहुबली के लिए खोया है, बाहुबली टू के लिए शिवम और अरविंद समेत में पेनीविटी जैसे बहुत ही हिट गाने गाए हैं। इनके पिताजी हैं एम एम कीरवानी, जिन्होंने अभी-अभी ऑस्कर जीता है। अब हम vishal मिश्रा के बारे में बात कर लेते हैं। ये बॉलीवुड के बहुत ही जाने माने singer हैं। इन्होंने अभी तक बहुत ही ढेर सारे गाने गाए हैं, जैसे कबीर सिंह में आई कैसे हुआ, RRR में आई ए तारा जेंडा और RRR में ही आई नाचो नाचो। इन्होंने यमला पगला दीवाना गाना भी गाया है। ये सब जान के आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं।